Hi friends, welcome है हमारे GS India YouTube channels पर। Today we have selected test number 195। Friends, ये हमारा टेस्ट नंबर एक सौ पंचानवे है। इस पे बात करेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक मिडवाइफरी। मिडवाइफरी से हमने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए जो आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे और काफ़ी नॉलेजेबल क्वेश्चन होंगे। काफ़ी डिटेल्स में भी बात करेंगे जिन क्वेश्चनों में ज़रूरी है, ठीक है। ये क्वेश्चन ऑल स्टेट के जितने भी Nursing exams होते हैं सभी के लिए हेल्पफुल हैं। जैसे ऑल स्टेट के CHO exams, ANM, GNM, staff nurse के exam, BSc nursing, post BSc nursing के जो एंट्रेंस Exams होते हैं, आर्मी के जो पीसीएस के द्वारा नर्सिंग ऑफिसर के एग्जाम सेलेक्ट किए जाते हैं, इसके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। AIIMS nursing, PGI nursing, army nursing, CRPF nursing के जो एंट्रेंस Exams होते हैं इसके लिए, ठीक है। और BFUHS, MPHW, ESIC nursing staff nurse के लिए जितने भी Exams होते हैं नर्सिंग के हेल्प किए जाते हैं, सभी के लिए समान रूप से उपयोगी क्वेश्चन है। आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर, ठीक है। ऑल स्टेट के लिए Uttar Pradesh NHM, Madhya Pradesh NHM, CHO, Rajasthan, Bihar, Kerala, Assam, Punjab, Chandigarh, Haryana, Maharashtra, Telangana, West Bengal, सभी के लिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पढ़ें, फिर इसके बाद आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, जब भी आपको आंसर आया करे तो जरूर अपने आंसर बताया करें कमेंट बॉक्स में, इससे आपका टेस्ट कॉन्फिडेंस अच्छा होता है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये रहा आपकी स्क्रीन पर, पढ़ लें फिर इसके बाद आंसर बताएं। गर्भ निरोधक दवा पश्चात यदि मासिक धर्म ना आए तो कौन सी दवा का प्रयोग किया जाएगा? Which medicine will be used if menstruation does not come after contraceptive medicine? क्या होगा इसका राइट आंसर? पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, फिर इसके बाद आंसर बताएं इसका। ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस किया करें यहाँ पर अपने आंसर बता के। इसका जो राइट आंसर होगा ना, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्या? Option C is the right answer. गर्भ निरोधक दवा के पश्चात, ठीक है, यदि मासिक धर्म ना आए तो कौन सी दवा का प्रयोग किया जाएगा? ये लिखा है क्लोमोफिन का प्रयोग किया जाएगा। किसे? क्लोमी, ये लिखा है क्लोमीफिन का यूज किया जाएगा, ठीक है। एक प्रकार की मेडिसिन है, ये ओरल दी जाती है। कैसे दी जाती है? ओरल दी जाती है। अब यहाँ पर कुछ पॉइंट मेंशन है, इन्हें आप समझ लें, ठीक है। ये लिखा है क्लोमीफिन, इसको कोमिट के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? कोमिट के नाम से भी जाना जाता है। Clomiphene, clomiphene is in a class of the medication called the ovulatory stimulate. Ovulatory stimulate का मतलब है कि ये उस मेडिकेशन के क्लास की है जिस जो क्या करती है, अंडा उत्पादन के लिए प्रेरित करती है, ठीक है। ये ओवुलेटरी स्टिमुलेट, स्टिमुलेंट का मतलब होता है, ठीक है। ये एक प्रकार की मेडिसिन है जो क्या है, ओवुलेटरी स्टिमुलेंट मेडिसिन के अंतर्गत, मेडिकेशन के अंतर्गत आती है और अंडा उत्पादन के लिए प्रेरित करती है, ठीक है। ये हिंदी में लिख दिया ताकि आपको समझ में आ जाए। फिर यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट लिखा है, लिखा है clomiphene work by stimulating the release the eggs from the ovary. ये क्या करती है, ओवरी से एग्स के निर्माण में या रिलीजिंग के लिए उत्तरदायी होती है, ओके। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है Clomid is also known as the Clomiphene citrate, clomiphene cite sorry clomiphene citrate के नाम से भी जाना जाता है, क्लोमीफिन साइट्रेट के नाम से भी जाना जाता है, या यूँ कहें क्लोमीफिन साइट्रेट को कोमिट के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ये दोनों इसके नाम है। अब इसके जो अदर यूजेज हैं वो समझते हैं, ठीक है, जो इसका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि जो क्लोमीफिन मेडिसिन है का उपयोग कुछ महिलाओं में बांझपन के इलाज के लिए किया जाता है। किसके इलाज के लिए किया जाता है? बांझपन। बांझपन का मतलब होता है कि वो क्या है, बच्चे को जन्म जैसे नहीं दे पाती या उनके एग्स का निर्माण नहीं होता उनकी ओरी में, ठीक है, ठीक तरह से। Treatment of the female infertility के लिए इसका यूज किया जाता है, ठीक है। गर्भवती होने में मदद करती है कौन सी मेडिसिन? ये क्लोमीफिन, ये इसके लिए किया जाता है, ठीक है। किसके लिए किया जाता है? गर्भवती होने में मदद के लिए ये किया जाता है। जो महिलाएं ठीक से ओवल्यूशन नहीं कर पाती, मतलब अंडोत्सर्ग नहीं कर पाती, मतलब एग्स का निर्माण नहीं हो पाता उनके यूट्रस पे अच्छे से, ओवरी पे, उनके ओवरी पे क्या होता है, एग्स का निर्माण अच्छे से नहीं हो पाता, तो इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। इसके कुछ साइड इफेक्ट है, कब कब नहीं लेना चाहिए, ये जब भी मेडिसिन ली जानी चाहिए तो डॉक्टर से सलाह सलाह के वगैरह नहीं लेनी चाहिए, ठीक है। डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही ये मेडिसिन का यूज करना चाहिए। और जी एक दो मेडिसिन है जिनका यूज किया जाता है सेम फॉर्म में, जो कि क्वेश्चन पूछा गया है। ये लिखा है मेट्रो, ये लिखा है मेट्रो ऑक्सी प्रोजेस्ट्रॉन और ये लिखा है नोरिस्टेरॉन, ठीक है। ये दो मेडिसिन और हैं जिनका सेम तरह से यूज किया जाता है। नाम थोड़े बड़े हैं, टफ हैं, इन्हें याद कर लेना या लिख लेना, ठीक है, क्योंकि इनका प्रोनाउंसिएशन करने में काफ़ी प्रॉब्लम्स होती है, तो आप इन्हें लिख लेना, ओके। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर टू, शिशु मस्तिष्क के दोनों फॉन्टेनल के मध्य किसका, यहाँ पर कौन सा हिस्सा होता है, यहाँ पर लिख लेना आप। यहाँ पर आपको हिस्सा लिखना है, यहाँ पर जहाँ पर का लिखा है ना, यहाँ पर हा लिख लेना, हिस्सा लिख लेना, ठीक है, हिस्सा, ओके। ये लिखा है शिशु मस्तिष्क के दोनों फॉन्टेनल के मध्य हिस्सा कौन सा है, विच इज़ द, यहाँ पर हिस्सा लिखना है आपको, ठीक है, पार्ट लिखना है, part between the two fontanelle of the infant brain. इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा वर्टेक्स। क्या है? वर्टेक्स होता है, ठीक है। ये क्या होता है? फॉन्टेनल होता है, ये ये होता है पहला, फिर होता है यहाँ पर दूसरा है, बीच वाले को वर्टेक्स कहा जाता है, बीच वाले को क्या कहा जाता है? वर्टेक्स कहा जाता है, ओके। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर है आपकी स्क्रीन पर थ्री, क्वेश्चन नंबर थ्री पढ़े फिर इसके बाद आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पर पूछा गया है गर्भस्थ शिशु का शरीर के अंगों के साथ क्या, सॉरी शरीर के साथ का संबंध क्या कहलाता है? What is the relation of the fetus with the body part called? क्या होगा इसका राइट आंसर? गर्भस्थ शिशु का शरीर के अंगों के साथ संबंध क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर होगा एटीट्यूड कहलाता है। क्या कहलाता है? एटीट्यूड, या फेटल एटीट्यूड के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। आप दोनों लिख लेना फेटल एटीट्यूड, ओके। तो ये दोनों नाम के नाम से जाना, मतलब बात यही है, एटीट्यूड ज़्यादातर दिया जाता है ऑप्शन में, तो आपको इसे इंग्लिश में याद कर लेना है। एटीट्यूड अगर लिखना चाहते हैं आप तो इस तरह लिख सकते हैं, एटीट्यूड, ओके।
ऐसे करके आप लिख लेना अपने उस पर एटीट्यूड। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। यहाँ पर देख सकते हैं फेटल एटीट्यूड भी होता है, ठीक है, ये फेटल लगा दिया जाता है, बहरहाल नाम एक ही है। क्वेश्चन नंबर है आपके स्क्रीन पर फोर, क्वेश्चन नंबर चार पढ़े फिर इसके बाद आंसर बताएं। गर्भावस्था में कौन सा सूचक गर्भाशय से संबंधित है? Which indicator is sorry in pregnancy is not related, sorry यहाँ पर आपको नॉट नहीं लिखना, कट कर देना है यहाँ पर, टू द यूट्रस. क्या होगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, ये सभी, ठीक है। हेगर साइन ये लिखा है, चैडविक साइन ये लिखा है, मैकडोनाल्ड साइन, ये सभी साइन क्या है, गर्भाशय से संबंधित हैं। ओके, यहाँ पर नॉट नहीं लिखना आपको, नॉट कट कर देना है। ओके, नॉट कट कर देना है। क्वेश्चन पहले दूसरा था लेकिन एडिट कर दिया था मैंने, तो इस वजह से यहाँ पर नॉट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर नॉट आपको कट कर देना है। ओके, हम इसे बाद में एडिट कर देंगे। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, गर्भावस्था से संबंधित ये सारे सूचक है या साइन है। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर question number five. Question number five पढ़े फिर इसके बाद आंसर बताएं। गर्भावस्था की संपूर्ण काल अवधि कितनी होती है? What is the total duration of the pregnancy? क्या है इसका राइट आंसर? कमेंट करिए अपना आंसर। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, option D is the right answer. चालीस सप्ताह, फोर्टी वीक्स, दो सौ अस्सी दिन, टू एट्टी डेज और नौ महीने सात दिन, ठीक है। ये तीनों क्या हैं, ए बी सी, ये तीनों आंसर होते हैं। गर्भावस्था की संपूर्ण काल अवधि मानी जाती है, ठीक है। चालीस सप्ताह, दो सौ अस्सी दिन, nine month seven days. Okay, एक पॉइंट और लिखा है, इसे भी समझ लें। जो total duration of pregnancy is कितना है, forty weeks two eighty days, और ये लिखा है नाइन मंथ सेवन डेज और टेन लूनार मंथ, ये सभी सेम है, ठीक है। ये टेन लूनार मंथ यहाँ पर लिखा है, आप इसे इसी तरह लिख लेना, ये सभी सेम है। ये टोटल ड्यूरेशन ऑफ प्रेगनेंसी मानी जाती है, ठीक। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर question number six, question number छठा पढ़े फिर इसके बाद आंसर बताएं। गर्भावस्था में गर्भाशय की आकृति क्रिकेट की गेंद नुमा जैसी कब हो जाती है? When does the shape of the uterus become like a cricket ball during pregnancy? क्या है इसका राइट आंसर? इसका जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है आप कमेंट करें। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। क्या? Option C is the right answer. Eight week पर ऐसा हो जाता है, आठ सप्ताह पर जो गर्भावस्था में जो गर्भाशय की जो आकृति होती है ना यूट्रस की, वो गेंद नुमा हो जाती है, ठीक है। किस नुमा होती है? गेंद नुमा, बॉल की तरह हो जाती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। कुछ पॉइंट लिखे इंपॉर्टेंट, आप इन्हें लिख लें या स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है छः सप्ताह पर कैसा आकार होगा यूट्रस का, ये एक प्लम के साइज का हो जाता है। प्लम मतलब होता है बेर, क्या होता है बेर, आप जानते होंगे, प्लम मतलब होता है बेर या गोल्फ बॉल साइज के आकार का, जो गोल्फ की जो बॉल होती है ना उसके साइज के आकार का हो जाता है। आठ वीक में क्या होता है, आठ सप्ताह में, आठ सप्ताह, आप हिंदी में लिखना चाहें छः सप्ताह, आठ सप्ताह, दस सप्ताह, बारह सप्ताह, चौदह सप्ताह, ठीक है। अब छः सप्ताह में कितना होता है, बेर के आकार का हो जाता है, आप लेकिन इंग्लिश में भी जरूर लिख लेना। आठ सप्ताह में क्या होता है, क्रिकेट के बॉल के आकार का या तो टेनिस के बॉल के आकार का हो जाता है, ठीक है। आपने देखी होगी टेनिस या क्रिकेट की बॉल कैसी होती है, तो आप इस तरह भी लिख सकते हैं हिंदी में जो मैं बोल रहा हूँ। दस सप्ताह में क्या होता है, टेन वीक्स में लार्ज ऑरेंज साइज में हो जाता है, मतलब जैसे बहुत बड़ा एक संतरा नहीं होता तो संतरे के आकार में हो जाता है।
ओके, लार्ज ऑरेंज के शेप में हो जाता है। और फिर इसके बाद यहाँ पर मेंशन है ट्वेल्व वीक पर क्या होता है, बारह वीक पर गर्भाशय का आकार जो होता है यूट्रस साइज होती है, यहाँ पर ग्रेप फ्रूट लिख लेना, सॉरी यहाँ पर कट हो गया, ग्रेप फ्रूट साइज लिख लेना। ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर, अ, चौदह सप्ताह पे यहाँ पर ग्रेप फ्रूट साइज लिखना, ठीक है, ग्रेप के आकार, ग्रेप के शेप के जैसा, मतलब ग्रेप फ्रूट आकार के जैसा हो जाता है। ओके, नेक्स्ट एक पॉइंट यहाँ पर चौदह वीक पर क्या होता है, खरबूजे के आकार का हो जाता है। ये लिखा है कैंटेलोप, कैंटेलोप साइज की तरह हो जाता है, मतलब खरबूजे के आकार की तरह हो जाता है चौदह, चौदह वीक पे, ठीक है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, ये सभी लिख लेना आप। ओके, सभी अच्छे पॉइंट है ये। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, question number seven, question number seven पढ़े फिर इसके बाद आंसर बताएं आप। गर्भकाल पूर्ण होने पर एस्ट्रोजन का स्तर कितना होता है, what is the level of the estrogen at the end of the pregnancy, क्या होगा इसका राइट आंसर, कमेंट करें ऑप्शन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है थर्टी एम जी, ठीक है, कितना होता है तीस एम जी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है आपकी स्क्रीन पर एट, क्वेश्चन नंबर एट पढ़ें फिर इसके बाद आंसर बताएं। गर्भकाल पूर्ण होने पर प्रोजेस्टेरोन का स्तर कितना होता है, what is the level of the progesterone at the end of the pregnancy, क्या होगा इसका राइट आंसर। इसका जो राइट आंसर होगा option D is the right answer, three hundred M G, तीन सौ एम जी हो जाता है, कितना तीन सौ एम जी के आसपास होता है लगभग में, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर नाइन, क्वेश्चन नंबर नाइन पढ़ें फिर इसके बाद आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर नाइन पे पूछा गया सभी खाने के विकार हैं सिवाय एक खाने का विकार नहीं है, बाकी सभी खाने के विकार हैं, ठीक है, ईटिंग डिसऑर्डर है, all are eating disorder except एक नहीं है, आपको बताना है वो कौन सा नहीं है यहाँ पर। ये पिछले वीडियो का क्वेश्चन है, मोस्टली लोगों ने सही आंसर दिए थे, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है फोबिया, ठीक है। फोबिया ये ईटिंग डिसऑर्डर नहीं है, ठीक है। फोबिया का मतलब होता है डर, ठीक है, किसी भी चीज़ से बेवजह का डर, ठीक है। फोबिया का मतलब क्या होता है, fear of anything any object, okay, या एनी प्लेसेज। फोबिया का मतलब होता है कहीं से, मतलब किसी भी डर के लिए बेवजह का डर माना जाता है, फोबिया मतलब होता है डर। बाकी जो दिए गए हैं सब एक प्रकार से क्या है, ईटिंग डिसऑर्डर है। पाइका में क्या होता है, जब बच्चे या कुछ महिलाएं क्या होती हैं, जो चूल्हा होता है ना मिट्टी वाला, ये तो उसकी क्या करती है, मिट्टी खाती हैं, ठीक है। या बच्चे क्या करते हैं, ये मिट्टी का सेवन करते हैं, उसे पाइका कहा जाता है, ठीक है। जब छोटी एज में होते हैं बच्चे क्या करते हैं, अधिकांश बच्चे क्या करते हैं, मिट्टी खाने लगते हैं जब भी उन्हें मिट्टी कहीं पर भी नज़र आती है, ओके। बाकी एनोरेक्सिया नर्वोसा, बुलिमिया नर्वोसा नीचे डिफाइन इन्हें अच्छे से समझ ले इस बार, और क्योंकि ये एक जैसे वर्ड हैं, काफ़ी प्रॉब्लम्स करते होंगे आपको। यहाँ पर देखें एनोरेक्सिया नर्वोसा हिंदी में लिया है मैंने यहाँ पर, ये आप वजन कम करने के लिए बहुत कम खाते हैं। यहाँ पर क्या करेंगे आप, मतलब एनोरेक्सिया में क्या करते हैं, आपको डर रहता है आप कहीं फैटी ना हो जाएं, आप कहीं फैटी ना हो जाएं, आपका कहीं वजन ना बढ़ जाए, इसलिए आप क्या करते हैं, बहुत कम खाते हैं। आप दूसरों को तो खिला देते हैं, आप दूसरों को खाना बना के खिला देते हैं, लेकिन आप बहुत कम खाते हैं। ये एनोरेक्सिया नर्वोसा के अंतर्गत आता है, ठीक है। या एनो एनोरेक्सिया नर्वोसा का मतलब होता है कि आप बहुत कम भोजन करते हैं, आप बहुत कम डाइट लेते हैं, इसका मतलब होता है कम खाना, ठीक है, एनोरेक्सिया नर्वोसा में। और ये यहाँ पर एक मेंशन है पॉइंट बुलिमिया नर्वोसा, ये एसएससी सीजीएल्स दोनों पूछे गए थे एग्जाम्स में, एसएससी सीजीएल्स ऑफिसर रैंक ऑफिसर में, ठीक है।
ये लिखा है बुलमिया नर्वोसा, इसमें क्या है, आप अपने वजन को लेकर अत्यधिक चिंतित हैं और ज़रूरत से ज़्यादा खाते हैं। इसमें एनोरेक्सिया नर्वोसा में आप कम खाते हैं और बुलमिया नर्वोसा में क्या है, आप ज़रूरत से ज़्यादा खाते हैं। इसमें ज़रूरत से ज़्यादा खाएंगे, इसमें आप बहुत कम खाते हैं, ठीक है। इसमें आपको लगता है कहीं हम फैटी ना हो जाए, खासकर लड़कियों में, ठीक है, ऐसा होता है। और बुलमिया क्या है, ये दोनों में देखे जाते हैं कि आपका वज़न बहुत कम है और आप ज़रूरत से ज़्यादा खाते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि आप कहीं जाते हैं तो आप, आपको, आपको किसी ने बता दिया कि आपका वेट बहुत कम है, ठीक है, तो आपने क्या किया, ज़रूरत से ज़्यादा ठूंस ठूंस के खा लिया, बाद में आप उल्टियाँ कर रहे हैं, ठीक है, बाद में क्या कर रहे हैं आप, उल्टियाँ करते हैं। तो इसलिए आपको ध्यान रखना चाहिए, दोनों वर्ड काफ़ी इंपॉर्टेंट Exams में पूछे जा चुके हैं। एनोरेक्सिया नर्वोसा क्या होता है, नर्वोसा ना लिखा हो तब भी आपको एनोरेक्सिया का मतलब इतना ही समझना है, ठीक है। बुलमिया नर्वोसा ना लिखा हो तो बुलमिया का मतलब ही यही पूरा होता है, ठीक है, जो मैंने बताया यहाँ पर। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या समझ सकते हैं, इसे लिख सकते हैं, ठीक है। ये एनोरेक्सिया आप कम खाते हैं, बुलमिया आ-, आप क्या है, अपनी ज़रूरत से ज़्यादा खा लेते हैं, ठीक है, ज़रूरत से ज़्यादा खा लेते हैं जितना आपको नहीं खाना चाहिए, बाद में आप क्या करते हैं, बहुत उल्टियाँ करते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर है टेन। क्वेश्चन नंबर आप टेन पढ़ें, फिर इसके बाद आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर टेन पे पूछा गया है, मासिक धर्म में सुरक्षित कालांश कौन सा होता है, what is the safe period, safe period कौन सा माना जाता है ड्यूरिंग द मेंस्ट्रुएशन। यहाँ पर आप पढ़ लें फिर इसके बाद आंसर बताएं। ये ऑप्शन दिए गए हैं, मासिक धर्म में सुरक्षित कालांश कौन सा होता है, what is the safe period during the menstruation. इसका जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है आपको वो आंसर बताना है। ओके, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। चैनल पे नए से सब्सक्राइब करना, लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। और हाँ, हमारे GK GS करेंट अफेयर पढ़ने के लिए हमारे दूसरे चैनल्स को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स, डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों जगह हम उसका लिंक दे देंगे। ओके, चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye. Okay.